ताजा मतदान प्रतिशत क्या है मध्य प्रदेश का? एनसी।
अब मतदान प्रतिशत की यदि हम बात कर लें तो लगभग चार बजने को आ गए हैं और साढ़े तीन बजे तक की आंकड़े हम आपको बताएंगे। मध्य प्रदेश की अगर हम बात करें तो छियालीस दशमलव पांच शून्य फीसदी अभी तक मतदान हो चुका है। Anaadi TV की आप सभी से यही अपील है कि अभी तक अगर कोई भी व्यक्ति जिसने मतदान नहीं किया है तो सारे काम छोड़ दें, सबसे पहले जाकर वोट करें। और चलिए अब सीटों वार भी एक बार समझ लेते हैं कि लोकसभा की जो तमाम सीटें हैं उन पर क्या प्रतिशत अब तक मतदान हुआ है। साढ़े तीन बजे तक की आंकड़े हम आपको बताएंगे, चूंकि चार लगभग बज चुका है। सबसे पहले सीट आती है रीवा, जहां रीवा की अगर हम बात करें तो रोचक काफी मुकाबला है दोनों ही पार्टियों के बीच। यहां सैंतीस दशमलव पांच पांच फीसदी यहां मतदान हो चुका है। रीवा की हम बत, आपको बता रहे हैं आंकड़े साढ़े तीन बजे तक के सैंतीस दशमलव पांच पांच फीसदी। चलिए अगली लोकसभा सीट पर आएंगे। अगली लोकसभा सीट के हम आंकड़े बताएंगे। सतना लोकसभा सीट जहां पर सैंतालीस दशमलव छह आठ फीसदी चुनाव जो वोटिंग है वो हो चुकी है। तो सतना के ये आंकड़े सैंतालीस दशमलव छह आठ फीसदी। सतना भी एक बेहद ही महत्वपूर्ण सीट है दो हज़ार तेईस और दो हज़ार चौबीस में। प्रत्याशी सेम है, लेकिन देखने वाली बात होगी कि क्या दो हज़ार तेईस के नतीजे दो हज़ार चौबीस में रिपीट होंगे या नहीं होंगे। चलिए अगली लोकसभा सीट की हम बात करेंगे सतना के बाद में। अब अगली लोकसभा सीट आती है टीकमगढ़। टीकमगढ़ में अड़तालीस दशमलव सात छह फीसदी वोटिंग अभी तक हो चुकी है, यानी कि अगर आंकड़ों वार हम देखें साढ़े तीन बज चुका है, लेकिन अभी भी पचास के अंदर ही जितने भी आंकड़े अभी तक हम देख पा रहे हैं कि आए हैं, यानी कि वोटिंग फीसदी का जो लक्ष्य लगातार निर्वाचन आयोग भी रख रहा था, पार्टियां भी रख रही थी, वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा कम नजर आ रहा है। चलिए अगली लोकसभा सीट की हम बात करेंगे। अगली लोकसभा सीट देखेंगे टीकमगढ़ के बाद अब आती है दमोह लोकसभा सीट। तो यहाँ पर पैंतालीस दशमलव छह नौ फीसदी अभी तक वोटिंग हो गई है। साढ़े तीन बजे तक की ये ताजा आंकड़े हम आप तक पहुंचा रहे हैं, यानी कि सभी लोकसभा सीटों पर अभी पचास के अंदर का ही आंकड़ा चल रहा है, यानी कि पिछली दो हज़ार उन्नीस के मुकाबले देखें तो बेहद ही कम ये आंकड़े हैं जो अभी तक सामने आए हैं। चलिए अगली लोकसभा सीट की बात करेंगे। दमोह के बाद में अगली लोकसभा सीट आती है होशंगाबाद यानी नर्मदापुरम, पचपन दशमलव सात नौ फीसदी सबसे ज्यादा नर्मदापुरम सीट पर ही यहां अभी वोटिंग हुई है, पचपन दशमलव सात नौ फीसदी। साढ़े तीन बजे तक के आंकड़े हैं और खैर अभी पूरा दिन बाकी है, देखने वाली बात होगी। अभी भी Anaadi TV की आप सभी से अपील है कि जो भी लोग घर में बैठे हैं, जिन्होंने वोट नहीं किया है, वोटिंग नहीं की है, तो कृपया कर अपने घरों से बाहर निकलें और अपने मताधिकार का प्रयोग करें।